Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नंबर चार, जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है हिंदी विषय से और आज इसमें हम लिंग बदलो, यानी कि लिंग बदलो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के बारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर कुछ वाक्य हैं, उन्हें आप पढ़िए और समझिए। तो यहाँ पर जो वाक्य हैं उनको एक बार मेरे साथ पढ़ने का प्रयास करते हैं और जो अंडरलाइन हो रखे हैं उन पर जरूर ध्यान दीजिएगा आप। बालक दौड़ता है, बालिका दौड़ती है, दादाजी अखबार पढ़ते हैं, दादी जी अखबार पढ़ती हैं, नायक अभिनय कर रहा है, नायिका अभिनय कर रही है, छात्र कविता सुनाता है, छात्रा कविता सुनाती है। ऊपर लिखे वाक्यों में रेखांकित शब्द बालक, दादाजी, नायक और छात्र पुरुष जाति का बोध कराते हैं तथा बालिका, दादी जी, नायिका और छात्रा स्त्री जाति का बोध कराते हैं। यानी कि आज हम पुरुष जाति के बारे में जो शब्द बोले जाते हैं और जो स्त्री के बारे में बोले जाते हैं, स्त्री से संबंधित बोले जाते हैं, तो हम उनके बारे में समझ रहे हैं। अतः पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्दों को हम पुल्लिंग कहते हैं तथा स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्दों को हम स्त्रीलिंग कहते हैं। पुल्लिंग शब्द कौन कौन से हो गए? लेखक, पुत्र, मुर्गा, मामा, शेर, मोर आदि। और स्त्रीलिंग क्या होंगे? बिल्कुल इसी के लेखिका, पुत्री, मुर्गी, मामी, शेरनी, मोरनी आदि। फिर हिंदी व्याकरण में केवल दो ही लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। नपुंसक लिंग इसमें नहीं, यानी कोई तीसरा इसमें और कोई जेंडर नहीं होता है। तो आइए देखिए आपने क्या सीखा। अब बताओ, घोड़ा, घोड़ी, यही होगा ना? आप चेक कर लेना, पहले अपने आप लिखो फिर चेक करना। रस्सा, रस्सी, ठीक है। बूढ़ा, बूढ़ा बूढ़ी, बुढ़िया, बुढ़िया। आपने इसको बूढ़ा का हो जाएगा बुढ़िया, ठीक है, बूढ़ी नहीं होता। बंदर, बंदरिया, बंदरिया, बिंदी भी आएगी, ध्यान रखना, बंदरिया। देवर, देवरानी, आपके घर में होगा ना चाचा चाची जो होते हैं वो आपके मम्मी पापा, मम्मी के देवर देवरानी है।
हाथी, हाथी नहीं लिखते हैं, हाथी नहीं, नहीं होता, हथिनी। मैं राइटिंग साफ लिखने की कोशिश कर रहा हूं, आप इसको समझने का प्रयास करना। हथिनी। शिक्षक, शिक्षिका, यानी शिक्षक मतलब जो मेल टीचर हैं और शिक्षिका जो आपकी मैम है। श्रीमान, श्रीमती, ठीक है। फिर युवक, युवकी नहीं होता, युवती होता, युवती। और अभिनेता, अभिनेत्री, ठीक है। इस तरीके से हम इनके लिंग बदलेंगे, अभिनेत्री, इस तरीके से। अब क्या करना है, खाली स्थान को रेखांकित शब्द के लिंग बदल कर लिखिए। जो रेखांकित शब्द है ना, उसका लिंग बदल के खाली स्थान को भरना है। रमेश के एक पुत्र और एक पुत्र का क्या होगा लिंग बदलने पर, पुत्री। रमेश के एक पुत्र और एक पुत्री हैं। चिड़ियाघर में एक शेर और शेर का पुल्लिंग अगर हमने स्त्रीलिंग में चेंज किया तो क्या होगा, शेरनी। चिड़ियाघर में एक शेर और शेरनी लाए गए हैं। स्कूल में माता, माता का अगर हम चेंज करेंगे, लिंग चेंज करेंगे पुल्लिंग में तो वो बन जाएगा पिता। माता और पिता दोनों को बुलाया है। फिर घर में चूहा और चूहा का क्या होगा स्त्रीलिंग, चूहिया। चूहिया, चूहा और चूहिया दोनों घूम रहे हैं। राजा के महल में नौकर, नौकर का स्त्रीलिंग क्या होगा, नौकरानी। नौकरानी। तो राजा के महल में नौकर और नौकरानी दोनों थे। इस तरीके से आपको इसको करना है। अब मुझे उम्मीद है कि आपको ये लिंक बदलने वाला आया होगा, इसकी और प्रैक्टिस कीजिएगा। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको अब समझ में आने लगा है तो इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बहुत सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी से 50 के यानी 50,000 तक पहुंचा दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, बाहर निकलते समय, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं, नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहिए और अपनी बारी आने पर कोरोना का टीकाकरण अवश्य कराएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। और उसके बाद अरे भाई स्कूल भी तो जाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।